Air conditioner के outer unit का temperature 80 degrees centigrade तक होता है जो हमारे environment temperature से almost double है लेकिन interestingly एक मेटर दूर अंदर की unit का temperature 16 degrees centigrade तक होता है एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग फेक्ट है एर कंडीशनर के अंदर जो gas होती है वह close loop में flow करती है इसकी gas खभी खतम हो ही नहीं सकती है और यदि close loop में ये flow करती है तो कुछ लोग बोलते हैं कि ये gas environment के लिए harmful है तो ये सभी doubt इसकी working के साथ में clear करते हैं Air conditioner की कोई ज़्यादा complex engineering नहीं होती है, starting होती है compressor से. Air conditioner का heart यही device होता है और इस compressor के अंदर आज के modern time के according एक environment friendly gas भरी जाती है, जिसको R32 बोलते हैं, इस gas को refrigerant भी बोल सकते हैं. जब compressor इस gas को compress करेगा तो इसका pressure बढ़ने लगेगा जिसकी वज़े से temperature भी बढ़ने लग जाएगा और जब gas compressor से बाहर निकलेगी तो इसका temperature होगा 80 degree centigrade अब इस high temperature को हमें थोड़ा ठंडा करने की जरूत है तो refresh rate पहुंसता है condenser coil के पास में आज के time में AC के उपर 100% copper coil लिखा रहता है तो company इसी coil की बात कर रही होती है क्योंकि copper coil की heat exchange quality बहुत सांदार होती है तो ये गरम और ठंडी बहुत जल्दी हो जाती है इन इतनी लंबी coil से जब refrigerant flow करेगा तो ठंडा होने लगेगा और इस coil से heat को जल्दी बहार निकालने के लिए एक fan भी लगा रहता है जब refrigerant coil से बहार निकलेगा तो इसका temperature 50 degree centigrade तक पहुंच जाएगा लेकिन condensing coil के पास में जो gas compressor से मिल रही थी उसको ये liquid में बदल देगा आपको पता है जब हम पानी को गरम करते हैं तो वह liquid से vapor में बदल जाता है यानि liquid से gas इसके उल्टा जब cold ring की bottle को हम fridge से निकाल कर बाहर रखते हैं तो इसके चारों तरफ पानी की बुंदे जमा हो जाती है जिसका मतलब है vapor वापस liquid में बदल रहा है तो condensing coil भी gas को ठंडा करने का काम करती है जिससे यह gas से liquid में बदल जाती है लेकिन अभी भी यह high temperature का liquid हमारे किसी काम का नहीं है तो यहां से liquid expansion wall के पास में जाता है expansion wall का orifice बहुँ छोटा होता है तो इधर वाली side में बहुँ ज्यादा high pressure भी है और high temperature भी है लेकिन जब इस narrow opening से refrigerant बहार निकलेगा तो इसका pressure suddenly reduce हो जाएगा जिसके साथ में इसका temperature भी reduce हो जाएगा और यह liquid expand करेगा जिससे यह refrigerant वापस liquid से gas में बदलने लग जाएगा लेकिन यहाँ पर liquid 100% gas में नहीं बदल पाता है यह wall ठीक एक water spray की तरह काम करता है water spray भी basically water को vapor में बदल देता है और यह काफी ठंडे भी होते हैं गर्मियों में छट पे रखी टंकी का पानी बहुँ ज्यादा गरम हो जाता है तो उसको ठंडा करने के लिए sour से आपको पानी का tub भरना होगा और आप देखना पानी का temperature काफी reduce हो जाएगा अब यह कोईल भी copper की ही बनी होती है जो heat exchange का काम करती है अब यह कोईल रूम में कितनी heat को absorb करेगी इसको ton में मापा जाता है वन टन लगबग 3500 वोट heat exchange करता है जबकि वन टन का AC 1000 वोट आवर की electricity कंजूम करता है जब ठंडा liquid refrigerant इस कोईल से flow करेगा तो यहाँ पे लगावा फेन इस ठंड़क को पूरे रूम में फैला देगा जिस तरीके से cold drink की bottle के चारों तरब पानी इकटा होता है ठीक वैसे ही इवेपोरेटर कोईल काफी ठंडी होती है तो इसके चारों तरब भी water के वेपर इकटा होने लग जाएंगे जिनको side में collect करके इस पानी को बाहर निकाल दिया जाता है इसी फंडे को यूज में लेकर बारिस के मोसम में बहुत ज़्यादा नमी हो जाती है तो air conditioner room के अंदर की नमी को भी soap कर बाहर निकाल देते हैं और अब यह coil room को थंडा कर रही है लेकिन room की जो गर्मी है उससे इसमें flow हो रहा refrigerant दीरे दीरे वापस गरम होने लगता है और अभी मैंने आपको बताया कि expansion wall liquid refrigerant को 100% वेपर में नहीं बदल पाता है तो room के अंदर जो गर्मी है उससे refrigerant वेपर में बदलने लग जाता है लेकिन जब room थंडा हो जाता है तो यह coil भी इस refrigerant को पूरा वेपर में नहीं बदल पाती है अब यह vaporator coil से यह mixed liquid और वेपर पहुंचता है compressor के पास में और जैसा कि इस device का नाम ही compressor है तो इतना तो हम दिमाग लगा सकते हैं कि सिरफ gas को ही compress किया जा सकता है liquid compress नहीं होता है और by chance यह liquid compressor में पहुंच गया तो compressor blast कर जाएगा और blast नहीं हुआ तो compressor के अंदर capacitor start single phase induction motor लगी रहती है वह जल जाएगी liquid से तो हमें compressor को safe रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो actual में expansion wall कुछ इस type का होता है और यह just evaporator coil के पास में लगा रहता है इसमें नीचे से high temperature और pressure वाला liquid आ रहा है और जब यह इस narrow area से पास करेगा तो vapor में बदल जाएगा expansion wall basically यहाँ पर जो opening है उसको control करता है यदि यह refrigerant को बहुत कम area से पास करवाएगा तो कुछ ही refrigerant vapor में बदल पाएगा जिससे evaporator coil कम ठंडी होगी और जितना ज़्यादा refrigerant यहाँ से पास होगा उतना ही room temperature डाउन होता जाएगा wall में उपर की तरप एक diaphragm लगा रहता है और यही diaphragm इस road के तरू यहाँ से flow हो रहे है refrigerant को control करता है और इस diaphragm को control करने के लिए कुछ एक heat sensing device इवेपोरेटर कोईल के बाहर की तरप exit पर लगी रहती है इसमें एक liquid होता है जो काफी heat sensitive होता है और इस heat sensing device के लगाते ही expansion wall का नाम बदल कर हो जाता है thermal expansion wall मान के चलते हैं आपने AC को 16 degree centigrade पर set कर रखा है जैसे ही room का temperature 18 degree centigrade पर पहुँचेगा तो इस heat sensing device में जो liquid है वह गरम होकर वेपर में बदलेगा और diaphragm के उपर force लगाएगा जिससे ज़्यादा refrigerant पास होगा और coil ज़्यादा ठंडी होगी coil ज़्यादा ठंडी होगी तो room की heat को ज़्यादा absorb करने लगेगी और इस heat से coil के अंदर जो पूरा refrigerant है वह वेपर में बदलने लग जाएगा और हमारा compressor एकदम safe रहेगा basically compressor condensing coil के एकदम pass में लगा रहता है और आज के time में spiral type compressor भी air conditioner में use होते हैं जो काफी silent और smooth होते हैं इन सभी type के compressor की मैंने इस video में detail से बात किये तो इसको आप यहाँ से देख सकते हो यहाँ पर दोनो pipe एक जिसमें compressor से evaporator की तरफ liquid जा रहा है और दूसरी जिसमें evaporator से निकल कर वापस compressor के पास में जा रहा है यह दोनो pipe एक दूसरे के पास में set की जाती है इसके पिछे region है इधर refrigerant condensing coil से आ रहा है जो अभी भी काफी गरम है और room को ठंडा करने के लिए जा रहा है अब एक सबसे important question वीडियो को pose करके comment में जरूर से लिखना क्या आप बता सकते हो कि यहाँ पर कौन सी device है जो cooling को कम जादा कर रही है यदि आपका answer thermal expansion wall है तो आप गलत हो thermal expansion wall basically यह decide करता है कि compressor के पास में liquid पूरी तरीके से gas में बदल कर ही जाना चाहिए यहाँ पर basically temperature को control हमारा compressor ही करता है जब हम air conditioning के temperature को कम ज्यादा करते हैं तो basically हम compressor की motor की speed को कम या ज्यादा कर रहे होते हैं जितना ज्यादा compressor refrigerant को pump करेगा उतनी ही ज्यादा cooling होगी तो यहाँ पर आपने देखा पूरा का पूरा system एक close loop में काम कर रहा है gas कहीं से leak होती ही नहीं है तो air conditioning की gas खतम हो जाए कोई chance ही नहीं है जब तक इसमें कोई leakage ना हो तो पुराने जमाने के air conditioning में leakage की वज़े से यह environment और हमारे दोनों के लिए ही खतरनाक है